Good morning friends, welcome to another session of Share Academy, जहां हम करते हैं शेयरों की खोज फंडामेंटल और टेक्निकल बेसिस पर और स्ट्रॉन्ग शेयर्स ढूंढकर उन्हें खरीद कर रखते हैं अपने पोर्टफोलियो में लंबे समय तक के लिए मार्केट के मूवमेंट के अकॉर्डिंग। अगर ये चैनल आ रहा है आपको पसंद तो चैनल को कीजिए Subscribe, वीडियोस को Like, share और कमेंट्स अगर ये वीडियोस किसी भी तरह से आपकी मदद कर रहे हो। साथ ही बेल आइकॉन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे हर बार जब भी नया वीडियो आता है आपको उसकी जानकारी मिल सके। वो निवेशक जो मार्केट के बारे में पढ़ना और सीखना चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बुक्स के लिंक दिए गए हैं, इन लिंक्स पर जाकर आप इनका लाभ उठा सकते हैं। अगर आप चाहें तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं। स्क्रीन पर आ रहे इस नंबर पर मैसेज करके हमारे मॉडरेटर्स आपको ग्रुप में ऐड कर लेंगे। शर्त सिर्फ एक है फ्रेंड्स कि आप ऑप्शन ट्रेडर या फिर इंट्राडे ट्रेडर नहीं होने चाहिए। सो फ्रेंड्स, एंजॉय कीजिए इस सेशन को। Happy investing. Good morning friends, welcome to another session of Share Academy. दिन है आज संडे का, डेट है 28 जुलाई और सुबह के बज रहे हैं 10:30। खत्म हो चुकी हैं हमारी वीकेंड स्टडीज़ और हम बेहद खास सेशन लेकर आपके सामने आए हैं फ्रेंड्स। निवेश के आसान नियम, ये वो हमारी सीरीज़ है जिसे बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं आप सभी लोग, जिसके अंदर हम हर बार एक मार्केट गुरु और निवेश के लिए उनके द्वारा बताए हुए जो भी आसान नियम है उन्हें लेकर आपके सामने आते हैं। आज की सीरीज में जो मार्केट गुरु हम आपके सामने लेकर आए हैं वो हैं CHARLIE MUNGER. जी हाँ, आप में से वो लोग जो मार्केट में थोड़े भी समय से हैं और अगर इंटरनेशनल मार्केट और निवेश गुरुओं को थोड़ा बहुत भी पढ़ते हैं, उन्होंने अच्छी तरह से नाम सुन रखा है वॉरेन बफे का। CHARLIE MUNGER वॉरेन बफे से बहुत क्लोजली रिलेटेड है। कैसे, ये इसी सीरीज में हम देखेंगे और साथ ही साथ जानेंगे CHARLIE MUNGER के निवेश के संबंध में कुछ बेहद खास नियम जिन्हें आप सभी के लिए जानना बहुत जरूरी है। सबसे पहले लेते हैं CHARLIE MUNGER का थोड़ा सा इंफॉर्मेशन इनके बारे में। CHARLIE MUNGER का जन्म 1924 में ओमाहा में नेब्रास्का यूएस में हुआ था। ये जगह बहुत ही मशहूर है, वॉरेन बफे के साथ में बहुत क्लोजली रिलेटेड है। उसकी वजह यह है कि बर्कशायर हाथवे के को फाउंडर वॉरेन बफे अपने हर साल की जो एनुअल मीटिंग है वो हमेशा ओमाहा में ही करते हैं। ऑक्यूपेशन के तौर पर वाइस चेयरमैन हैं बर्कशायर हाथवे के CHARLIE MUNGER, निवेशक हैं। इसके अलावा जाने जाते हैं बहुत सारी लीडिंग investments फर्म्स में काम करने के लिए, उन्हें सलाह देने के लिए। कई बार CHARLIE MUNGER का यूज़ 2008 की जैसी फाइनेंशियल क्राइसिस उन्हें एक्सप्लेन करने के लिए और इस तरीके की फाइनेंशियल क्राइसिस से बचने के लिए सरकार को क्या कदम उठाने चाहिए, इसके लिए सरकार के एक एडवाइज़र के तौर पर भी इनका इस्तेमाल किया गया है। नेटवर्थ आपकी तकरीबन 1.6 बिलियन डॉलर, जो कि फरवरी 2019 में थी। और अब शुरू करते हैं CHARLIE MUNGER ने जो शिक्षाएं दी हैं एक गुरु के तौर पर, मार्केट गुरु के तौर पर, वो क्या है फ्रेंड्स? एक बहुत ही बेसिक डिफरेंस है वॉरेन बफे और CHARLIE MUNGER के बीच में। वॉरेन बफे ने एक बार कोट करते हुए कहा था कि अगर मैंने अपनी लाइफ में CHARLIE MUNGER की बातों पर और ज़्यादा ध्यान दिया होता तो मैं कहीं ज़्यादा पैसा कमा सकता था जितना पैसा मैंने उनकी राय को अवॉइड कर कर कमाया है। वॉरेन बफे और CHARLIE MUNGER के बीच में एक बेसिक डिफरेंस ये है कि जब दोनों बातचीत करना शुरू करते हैं तो जहां वॉरेन बफे स्पेसिफिक शेयर्स और कंपनीज पर ज़्यादा ध्यान देते हैं, वहां CHARLIE MUNGER कहते हैं कि एक निवेशक के तौर पर आपको मार्केट से ज़्यादा अपने ऊपर काम करने की ज़रूरत होती है। सबसे पहले आपको एक निवेशक का एटीट्यूड लाना है, यानी एक ह्यूमन पर्सनैलिटी के अंदर चेंजेस लाने सबसे पहले ज़रूरी हैं। आपको एक निवेशक के तौर पर अपने आप को पहले डेवलप करना होगा और उसके बाद ही आप किसी भी निवेश के लिए तैयार हो सकते हैं। सो आज का जो ये सेशन होगा फ्रेंड्स, जिसमें CHARLIE MUNGER की हम 6 क्वालिटीज़ और जो लर्निंग्स हमें मिली हैं वो लेकर आ रहे हैं। इसमें आपको देखने को ये मिलेगा कि बजाय किसी कंपनी को सेलेक्ट करने के जो नियम CHARLIE MUNGER ने दिए हैं उसके अलावा बजाय इन्होंने ज़्यादा जोर दिया है एक निवेशक के तौर पर अपने आप को डेवलप करने के लिए। उम्मीद है कि आज का ये सेशन आपको पसंद आएगा। सो ध्यान से देखिए। सबसे पहला नियम जो CHARLIE MUNGER देते हैं वो है कि अंडरस्टैंड the business. और अंडरस्टैंड the business same वही कॉन्सेप्ट है जो वॉरेन बफे या इसके अलावा खंडेलवाल जी या फिर रामदेव अग्रवाल जी कहते हैं। CHARLIE MUNGER कहते हैं कि कभी भी किसी भी ऐसे बिजनेस के अंदर निवेश मत कीजिए जिसकी जानकारी आपको नहीं है। सीधा सीधा एक्सप्लेन किया उन्होंने कि अगर आप एक रिटेल शॉप ओनर हैं और अगर आप ऑटो सेक्टर के पार्ट्स की शॉप रखते हैं तो बेहतर है कि आपको ऑटो सेक्टर के बारे में जानकारी है, उस मामले में आपकी थोड़ी पकड़ है, तो हमेशा कोशिश कीजिए कि ऑटो इंडस्ट्रीज के शेयरों को एनालाइज करना और उस क्षेत्र में आप कहीं बेहतर परफॉर्म कर पाएंगे बजाय आप किसी IT sector या फिर किसी और सेक्टर के शेयर्स उठाएं। तो हमेशा कोशिश कीजिए किसी भी share को बाय करने से पहले उसके बिजनेस को समझने की, उन कंपनीज को, उन सेक्टर्स को सबसे पहले पकड़िए जिनके बिजनेस के बारे में आपके पास थोड़ी बहुत जानकारी है और जिन बिजनेसेस में आप एक्सपर्टीज हासिल रखते हैं उन कंपनीज को सबसे पहले अपने निवेश के लिए चुनिए या फिर अपनी स्टडीज के लिए। CHARLIE MUNGER का कहना है कि जो आपका बेसिक नेचर है एक ह्यूमन बीइंग के तौर पर, उसे डेवलप कीजिए एक निवेशक के तौर पर और उसके बाद उसी नॉलेज का इस्तेमाल कीजिए कंपनीज के शेयर्स एनालाइज करने के लिए। तो हमेशा ध्यान रखिए, CHARLIE MUNGER कहते हैं कि जब भी आप किसी भी कंपनी का share खरीदते हैं तो बेसिकली आप कंपनी में एक पार्टनरशिप ओन कर रहे हैं। ऐसी हालत में ज़रूरी हो जाता है आपका उस कंपनी के बारे में जानकारी हासिल करना। और पोर्टफोलियो बनाते समय CHARLIE MUNGER का कहना है कि आपके पोर्टफोलियो में एट ए टाइम 5 से 7 कंपनीज ही सफिशिएंट हैं। बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा ओवर डाइवर्सिफाई कर लेते हैं पोर्टफोलियोज और 100 से 150 तक कंपनीज रखते हैं। इस पर्टिकुलर हैबिट को CHARLIE MUNGER पूरी तरह से डिनाई करते हैं और कहते हैं कि आपके फाइनेंशियल गोल्स हासिल करने के लिए आपको सिर्फ 5 से 7 कंपनियों की ज़रूरत होती है, पर शर्त यह है कि इन सभी कंपनियों के बिजनेस को आपको बहुत ही अच्छी तरह से समझना होगा और जो आपका बेसिक नॉलेज है इन कंपनियों के बारे में वो आपको स्ट्रॉन्ग करना होगा। तो सबसे पहली राय है वो ये है कि बिजनेस ज़रूर समझिए। आप अगर किसी share को खरीद रहे हैं तो share को खरीदने से पहले ये ज़रूर जान लीजिए कि वो कंपनी करती क्या है, ना कि सिर्फ share का रेट देकर उस कंपनी को बाय कर लेना। Second, business with a durable competitive advantage. Now competitive advantages और उसमें भी ड्यूरेबल कॉम्पिटिटिव एडवांटेजेस क्या होते हैं? जाहिर है कि जब आप किसी भी एक सेक्टर को एनालाइज करते हैं, मिसाल के लिए अगर आप एनालाइज करते हैं टेलीकॉम सेक्टर को और इंडिया के रेफरेंस में देखते हैं, तो आपको पता है कि इंडिया में टेलीकॉम सेक्टर को जब आप एनालाइज कर रहे हैं तो भविष्य में आने वाली टेक्नोलॉजीज, अगर आज से 3 साल पहले की बात की जाए तो भविष्य में उस समय चल रहा था 3G और भविष्य में आने वाली टेक्नोलॉजीज थी 4G, fibre optics, ये सारी भविष्य की टेक्नोलॉजीज थी। तो वो कंपनी जो टेलीकॉम सेक्टर के अंदर 4G technologies पर सबसे पहले काम करेगी, आगे आने वाला भविष्य उसी का होगा। इस चीज को प्रेडिक्ट किया जा सकता था आज से 3 साल पहले। कॉम्पिटिटिव एडवांटेजेस यही है, जब सेम सेक्टर में काम करती हुई बहुत सारी कंपनियों के बीच में राइवलरी होती है, कंपटीशन होता है एक दूसरे से आगे निकलने के लिए, और जिस कंपनी के पास टेक्नोलॉजी, रिसोर्सेज या फिर नॉलेज दूसरी कंपनी से बेहतर हो, तब हम कहते हैं कि ऐसी कंपनी को कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है। और ये कॉम्पिटिटिव एडवांटेज सिर्फ एक बार के लिए नहीं, इस कॉम्पिटिटिव एडवांटेज का ड्यूरेबल होना बहुत जरूरी है। ड्यूरेबिलिटी का मतलब है कि ये कॉम्पिटिटिव एडवांटेज एक पर्टिकुलर कंपनी के पास कितने लंबे समय तक रहेगा, इस पर निर्भर करता है कि वो कंपनी आपके लिए कितना प्रॉफिट जनरेट करेगी। याद कीजिए, रामदेव अग्रवाल जी ने एक पर्टिकुलर वर्ड इस्तेमाल किया था किसी भी share को बाय करने से पहले आपको यह देखना होगा कि वो कंपनी की लॉन्जिविटी कितनी है, यानी वो कंपनी प्रॉफिट तो मेंटेन करेगी, कितने लंबे समय तक प्रॉफिट मेंटेन करेगी। ऐसा तो नहीं है कि कंपनी सिर्फ 1 साल या 2 साल प्रॉफिट बनाकर उसके बाद बंद हो जाए। तो लॉन्जिविटी जो है वो बेसिकली यहां ड्यूरेबिलिटी से कंपेयर किया जा सकता है। ये उसी का साइनोनिम है कि कंपनी के पास कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है और कॉम्पिटिटिव एडवांटेज कितने लंबे समय तक है। अगर इस तरह की आपको कोई एक कंपनी मिलती है, जैसा कि रिलायंस जियो ने किया, उसने किसी भी और कंपनी से पहले अपने फाइबर ऑप्टिक्स का नेटवर्क बिछाया और उसके बाद 4G और अब करंटली 5G के क्षेत्र में भी हाथ आजमाने को तैयार है। और आप देख सकते हैं कि रिलायंस के आने के बाद, जियो आने के बाद मार्केट से आइडिया, वोडाफोन, एयरसेल, इन सब का नाम मिटा दिया, टाटा डोकोमो तक को, और करंटली मार्केट में उसके राइवल्स के तौर पर सिर्फ और सिर्फ एक कंपनी है जो कि भारती एयरटेल बची हुई है। सो जियो के पास में था कॉम्पिटिटिव एडवांटेज और वो भी ड्यूरेबल, पिछले 3 सालों से कॉन्टिन्यूअसली जियो चल रहा है। अच्छा, सो यहाँ पर यह चीज़ बहुत मायने रखती है कि जब आप किसी एक कंपनी को या फिर किसी एक share को खरीदने जा रहे हैं तो पहले उसके बिजनेस को समझें, दूसरी चीज़ ये देखें कि वो बिजनेस कॉम्पिटिटिव एडवांटेज लिए हुए है या नहीं, या कि फिर लंबे समय में वो बिजनेस पेरिश कर जाएगा। सो ये इंफॉर्मेशन रखना बहुत ज़रूरी है, उसके बाद ही किसी भी कंपनी को सिलेक्ट करें अपने निवेश के लिए। तीसरी और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि CHARLIE MUNGER ने कही, उनका कहना था कि I know and I think I know के बीच में बहुत बड़ा डिफरेंस है। आमतौर पर आप किसी भी कंपनी के सिर्फ share के रेट को देखकर या फिर किसी से सुनकर, बिजनेस चैनल से या फिर किसी न्यूज़पेपर में एक आर्टिकल पढ़कर आप ये अंदाज़ा लगाने लगते हैं कि ये कंपनी और उस कंपनी के बारे में आपको सारी जानकारी हो गई है। जबकि CHARLIE MUNGER कहते हैं एक कंपनी के बारे में अच्छी तरह से स्टडी करने के लिए आपको कई सौ घंटे की स्टडी ज़रूरी है। सो वो कहते हैं कि एक निवेशक के तौर पर आपको कभी भी अपने आप से झूठ नहीं बोलना चाहिए। I know and I think I know के बीच का डिफरेंस आपको पता होना चाहिए, क्योंकि मंगर का कहना है कि बिजनेस में अगर आपने अपने आप से झूठ बोला तो उसका नतीजा आप अपना प्रिंसिपल गंवा कर उठाएंगे। यानी अगर आपको अपनी कंपनी के बारे में पूरी जानकारी नहीं है, अगर आप अपनी share के बारे में सारी जानकारी नहीं रखते और सिर्फ और सिर्फ उसके रेट को देखकर उस पर खरीदारी करते हैं, उसे अपने पोर्टफोलियो में रखते हैं बिना ये जाने हुए कि कंपनी फंडामेंटली कितनी स्ट्रांग है और कंपनी के पास ड्यूरेबल बिजनेस कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है या नहीं, अगर आप ऐसा रखते हैं तो भविष्य में आने वाले समय में पोर्टफोलियो में ये कंपनी आपके लिए बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं करेगी। इसलिए CHARLIE MUNGER का कहना है कि I think I know और I know के बीच का डिफरेंस जानिए और हमेशा I know के पीछे पड़िए। मंगर ने यह भी कहा कि उनकी एक सबसे अच्छी क्वालिटीज में से एक क्वालिटी है, वो है रीडिंग हैबिट। बहुत पढ़ते हैं, इस एज में भी कॉन्टिन्यूअसली पढ़ाई जारी रखे हुए हैं और इसीलिए मंगर कहते हैं कि एज ए निवेशक, एज ए इन्वेस्टर आपका भी लगातार पढ़ते रहना बहुत जरूरी है। Practice the idea, walk the talk, इसके पीछे पड़े रहते हैं मंगर और कहते हैं कि मेरी बातें मत सुनो, ये देखो कि मैं क्या कर रहा हूं और तुम भी वही करो। क्यों कहा मंगर ने ये? मंगर ने ये तब कहा जब उनसे एक बार क्वेश्चन पूछा गया कि वॉरेन बफे तो आमतौर पर डेरिवेटिव्स को अवॉइड करने के लिए कहते हैं, बट इसके बावजूद वॉरेन बफे कभी कभी डेरिवेटिव्स में पोजीशंस लेने के लिए कहते हैं जब उन्हें क्लैरिटी होती है इसके बारे में। आपका इस बारे में क्या कहना है? तो मंगर ने कहा कि आप हमारी पोजीशंस देख लीजिए, मुझे डेरिवेटिव्स बिल्कुल नहीं पसंद और मैं डेरिवेटिव्स में कभी भी ट्रेड नहीं करता, तो आप मेरी बातें मत सुनिए, सिर्फ वो काम कीजिए जो मैं करता हूं, अगर आपको वो बनना है जो मैं बना हुआ हूं। यानी कि जो भी आप प्रीच करते हैं आप उसे इंप्लीमेंट ज़रूर करें, या जो भी आप सीखते हैं आप उसे इंप्लीमेंट ज़रूर करें। अगर आपने सीखा है कि किसी भी कंपनी को बाय करने से पहले उसके बिजनेस को अच्छी तरह से स्टडी करना है तो काइंडली इसे करें। एक यूनिवर्सिटी की ग्रेजुएशन सेरेमनी के दौरान CHARLIE MUNGER ने इन स्टेटमेंट्स को कहा था और उन्होंने कहा कि हमेशा ध्यान रखें कि आप जो कुछ भी सीखते हैं उसे अगर आप प्रैक्टिकली यूज़ नहीं कर रहे हैं, अगर आप उसे इंप्लीमेंट नहीं कर रहे हैं मार्केट के अंदर, अगर मार्केट में आपने ये सीखा है कि वो कंपनीज जिनके फंडामेंटल्स खराब हो चुके हैं और उनसे निकल जाना है, अगर आप इसके बावजूद इन्हें पोर्टफोलियो में अपने लंबे समय तक के लिए रखते हैं इस उम्मीद में, वो कहते हैं विशफुल थिंकिंग या होप के साथ में रखते हैं कि ये कंपनी किसी दिन टर्न अराउंड करेगी, तो आपने जो सीखा है आप उसे इंप्लीमेंट नहीं कर रहे हैं, यानी आप कट the losses नहीं कर रहे हैं और ऐसे मामले में आपके पोर्टफोलियो में आपको नुकसान होना तय है। तो मंगर कहते हैं कि जो कुछ भी आप मार्केट के अंदर सीख रहे हैं उस सीखने को, यानी उस आइडिया को अपनी प्रैक्टिस में जरूर लेकर आएं। Then बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो कि है मार्जिन ऑफ सेफ्टी। ये जितने भी निवेशक हैं उन सभी लोगों ने कहा है, अभी तक के जितनी भी क्लासेस आपने, लेक्चर्स हमारे जितने भी अटेंड किए या जितने भी हमारे ये सेशंस देखे उन सभी के अंदर है, वो है मार्जिन ऑफ सेफ्टी, बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला, एक निवेशक के तौर पर अगर आप किसी कंपनी को एनालाइज कर भी लेते हैं और आपको एक अच्छी कंपनी मिल भी जाती है तो इसका ये मतलब नहीं कि वो कंपनी करंट मार्केट प्राइस पर खरीदने लायक है। मार्जिन ऑफ सेफ्टी बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसका एग्जाम्पल देते हुए मंगर कहते हैं कि ये वो वजह है बर्कशायर हाथवे ने कोका कोला खरीदने के लिए या खरीदने से पहले तकरीबन 1.5 से 2 साल तक वेट किया था। क्यों? क्योंकि जिन रेट्स पर कोका कोला उसमें अवेलेबल था वो मार्जिन ऑफ सेफ्टी नहीं दे रहे थे। हमेशा याद रखिए कि share को उसकी रियल वैल्यू से नीचे ही खरीदिए ताकि आपके पास में मार्जिन ऑफ सेफ्टी हो। बेसिकली मार्जिन ऑफ सेफ्टी और कुछ नहीं है, मंगर कहते हैं कि किसी भी share का जस्टिफाइड रेट, 3 तरह के रेट होते हैं share के, एक वो जो पब्लिक पे कर रही है, दूसरा वो जो उसकी रियल वैल्यू है, और तीसरा जो उसकी भविष्य में वैल्यू होनी है। तो जो रियल वैल्यू है अगर उससे नीचे पर आपको share अवेलेबल मिल जाता है तब समझिए कि आपके पास में मार्जिन ऑफ सेफ्टी है। किसी भी share को उसकी रियल वैल्यू से नीचे वैल्यू पर ही खरीदने की कोशिश कीजिए अगर आप वाकई मार्केट में एक अच्छे निवेशक, लंबे समय तक और प्रॉफिटेबल निवेशक बनना चाहते हैं तो मार्जिन ऑफ सेफ्टी पर मंगर बहुत ज्यादा ध्यान देते हैं। Last and not the least, interviewer ने पूछा कि सर अगर ये सारे के सारे नियम इतने ही आसान हैं तो आखिर हर कोई CHARLIE MUNGER बन क्यों नहीं जाता? सो CHARLIE MUNGER ने कहा कि असल में ये नियम इतने आसान हैं इसीलिए कोई CHARLIE MUNGER नहीं बनता। एक्सप्लेन करते हुए उन्होंने कहा कि बिजनेस स्कूल्स आज की डेट में जो हैं इनमें सिवाय बकवास के और कुछ भी नहीं सिखाई जाती। सो इस पर इंटरव्यूअर थोड़ा सा सख्ते में आया और CHARLIE MUNGER ने एक्सप्लेन करते हुए कहा कि एक अच्छा निवेशक बनने के लिए आपको किसी भी बिजनेस स्कूल से किसी डिग्री की ज़रूरत नहीं है। और उनका कहना था कि 4 साल तक बिजनेस स्कूल से आप जो डिग्री लेते हैं वो आपको सिवाय बकवास के और कुछ नहीं सिखाती। आईक्यू, एक औसत आदमी के आईक्यू और 5th grade की मैथमेटिक्स लेकर आप एक अच्छे निवेशक बन सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि निवेश बेहद आसान है, बट आमतौर पर बड़े बड़े MBAs के द्वारा, उन्होंने स्पेशली कोट किया कि MBA holders के द्वारा बिजनेस और निवेश को हमेशा कठिन बनाकर पेश किया जाता है आम पब्लिक के सामने, और इसीलिए आम पब्लिक इसे समझ नहीं पाती। निवेश असल में एक बहुत आसान प्रक्रिया है जिसे बेहद आसानी के साथ समझना चाहिए। एक बहुत ही कामयाब फिलोसफर भी रहे हैं CHARLIE MUNGER और सबसे ज़्यादा प्रभावित रहे हैं आइंस्टाइन के कोट से कि everything should be made simple but not simpler. और इसीलिए उन्होंने कहा था कि अगर आप वाकई सीखना चाहते हैं सही निवेश तो आपको मेरी लाइफ को ध्यान से देखना चाहिए। निवेश करना बहुत ही आसान है। आप सिंपल किसी भी कंपनी के बिजनेस को समझिए, थोड़ा सा नॉलेज लीजिए, उस बिजनेस की ग्रोथ को देखिए, ये अंदाज़ा लगाने की कोशिश कीजिए कि जो कंपनी बिजनेस कर रही है ये बिजनेस कितने लंबे समय तक सस्टेनेबल होगा, इस कंपनी के पास एक कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है या नहीं, और अगर ऐसा है सो इससे ज़्यादा आपको किसी कंपनी में और कुछ नहीं चाहिए। मार्जिन ऑफ सेफ्टी का ध्यान रखते हुए सिर्फ उस कंपनी को उसकी जो रियल वैल्यू है उस वैल्यू से नीचे खरीद लीजिए। निवेश इतना ही सिंपल है। फ्रेंड्स, आप देखेंगे कि जहां वॉरेन बफे प्योर कंपनीज के बारे में बात करते हैं, उसकी ग्रोथ के बारे में बात करते हैं, मैनेजमेंट्स के बारे में बात करते हैं, शेयर्स की प्राइस के बारे में बात करते हैं, CHARLIE MUNGER बेसिकली इनसे ज़्यादा बड़ा अप्रोच रखते हैं। ये ह्यूमन बीइंग को डेवलप करने पर ज़्यादा ध्यान देते हैं एक निवेशक के तौर पर, और यही वजह है कि CHARLIE MUNGER और वॉरेन बफे एक साथ मिलकर एक बहुत ही बेहतरीन ऑर्गेनाइजेशन और एक कॉरपोरेशन चलाते हैं जो कि बर्कशायर हाथवे है। बेसिकली CHARLIE MUNGER जहां एक ह्यूमन को डेवलप करने पर ज़्यादा जोर देते हैं एक निवेशक के तौर पर, वहीं वॉरेन बफे एक निवेशक को स्पेशली सिलेक्शन ऑफ शेयर्स में मदद करते हैं। ये दोनों जब एक साथ मिलते हैं तब एक कंप्लीट निवेशक तैयार होता है जो न सिर्फ एक ह्यूमन बीइंग के तौर पर अच्छा होता है, एक निवेशक होता है, बल्कि जो वो कंपनी सेलेक्ट कर रहा है वो भी क्वालिटी की होती हैं। और तभी आपको बर्कशायर हाथवे जैसी कंपनीज देखने को मिलती हैं जो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 22% पिछले 40 सालों से कॉन्टिन्यूअसली रिटर्न जनरेट कर रही हैं। सो एक बार समराइज कर देते हैं फ्रेंड्स CHARLIE MUNGER की दी हुई इन सारी स्टडीज को। सबसे इंपॉर्टेंट है कि अंडरस्टैंड the business, ये हर किसी निवेशक का सबसे पहला नियम है और जो मार्केट के अंदर आने वाले रिटेल निवेशक सबसे कम करते हैं वो है कि जो भी कंपनी आप बाय कर रहे हैं इस कंपनी के बारे में आपको जानकारी होनी ही चाहिए। अगर आप स्टरलाइट टेक्नोलॉजीज बाय कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि स्टरलाइट टेक्नोलॉजीज क्या करती है। अगर आप टाटा मोटर का share बाय करने जा रहे हैं तो आपको मालूम होना चाहिए कि ब्रेग्जिट होने पर टाटा मोटर की दो main subsidiaries Jaguar Land Rover के बिजनेस पर क्या असर पड़ने जा रहा है। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन नहीं है और आप मार्केट के अंदर टाटा मोटर्स खरीदते हैं ये सोचकर कि लंबे समय में ये कंपनी प्रॉफिटेबल होगी, तो समझ लीजिए कि आप मार्केट के अंदर सिर्फ और सिर्फ गैम्बलिंग कर रहे हैं। सेकंड है business with durable competitive advantages. हमेशा ध्यान रखिए कि आप जो भी कंपनी, जो भी share खरीद रहे हैं उसके पास एडवांटेज होना चाहिए अपनी पीयर्स से, जो भी उसके कंपटीटर्स हैं उनसे बेहतर होनी चाहिए वो कंपनी। और साथ ही साथ जो बेहतरी है, जो नॉलेज है, जो टेक्नोलॉजी है उनके पास में और जो एडवांटेजेस हैं, ये सारे एडवांटेजेस लंबे समय तक चलने वाले होने चाहिए। वरना एग्जाम्पल देते हुए CHARLIE MUNGER ने कहा कि ध्यान रखिए, नोकिया एक बहुत ही स्टैब्लिश कंपनी थी, बट सैमसंग ने उसे हटाने में एक साल से भी कम समय लगाया। दूसरी तरफ एग्जाम्पल देते हुए कहते हैं कि कोडेक अपने समय की शानदार कंपनी हुआ करती थी फोटोग्राफी में, बट डिजिटल रिवोल्यूशन के साथ में ताल कदम न मिला पाने की वजह से कोडक को बैंकरप्ट होने में साल भर से ज़्यादा नहीं लगा। सो इसी वजह से जो भी कंपनी आप बाय कर रहे हैं उसके पास कॉम्पिटिटिव एडवांटेजेस और ड्यूरेबल कॉम्पिटिटिव एडवांटेज होना बहुत ज़रूरी है। Then ये कहते हैं कि I know and I think I know के बीच का डिफरेंस जानिए, हमेशा पढ़ते रहिए और जानिए अपनी कंपनी के बारे में, लगातार नॉलेज इकट्ठा करते रहिए, कभी भी अपने आप को भ्रम में मत रखिए कि मुझे अपने पोर्टफोलियो के बारे में सारी जानकारी है। Then practice the idea, आप जो कुछ भी सीखते हैं उस चीज़ को ग्राउंड पर अप्लाई ज़रूर कीजिए। Then margin of safety, हमेशा ध्यान रखिए कि share को किसी भी रेट पर बाय मत कीजिए। सबसे पहले share का सही प्राइस निकालिए और सही प्राइस से अगर आपको नीचे मिल जाए, जो उसका रियल प्राइस है असल में, जिसे इंट्रिंसिक वैल्यू कहते हैं किसी भी share की, अगर उससे नीचे मिल जाता है आपको तभी बाय कीजिए मार्जिन ऑफ सेफ्टी के तहत। और एट लास्ट कि निवेश बहुत ही आसान है, इसे बहुत ज़्यादा कठिन बनाने की कोशिश मत कीजिए। असल में वो तंज कस रहे थे डेरिवेटिव्स पर, जहां पर कि आप डेरिवेटिव्स के अलग अलग तरह के बीटास, थीटास और गामास डिस्कस करते रहते हैं, बहुत ही ज़्यादा जार्गन्स इस्तेमाल करते हैं और निवेश की एक सिंपल प्रक्रिया का पालन नहीं कर पाते। मंगर और वॉरेन बफे इन दोनों के ही बीच कॉमन है कि इन दोनों को ही डेरिवेटिव मार्केट पसंद नहीं है और दोनों ने ही कहा था कि अगर हमारे हाथों में किसी राष्ट्र का निर्माण या फिर बिजनेस कम्युनिटी का निर्माण या फिर बैंकिंग सिस्टम का निर्माण होता तो हम कभी भी डेरिवेटिव्स को अलाउ नहीं करते बिजनेसेस के लिए, या डेरिवेटिव्स का मार्जिन निश्चित कर देते कि 5% से ज़्यादा बिजनेस के अंदर डेरिवेटिव्स इस्तेमाल नहीं होंगे। ज़रा सोचिए, ये दो लोग हैं मार्केट के वो गुरु जो दुनिया के सबसे महानतम गुरुओं में से एक है, जिनके पास दुनिया की सबसे बड़ी निवेश की कंपनी है और जो डेरिवेटिव्स को पूरी तरह से अवॉइड करने के लिए कहते हैं। Future and option segment, जहां की आज का रिटेल निवेशक, खास करके हिंदुस्तान का रिटेल निवेशक सबसे ज्यादा निवेश करने के पीछे पड़ा रहता है। स्मार्ट मनी, इजी मनी, और जिसे लगता है कि वो क्विक मिलियनर या क्विक बिलियनर हो जाएगा डेरिवेटिव्स के अंदर काम करते हुए। और दुनिया के दो सबसे महान मार्केट गुरु या निवेशक कहते हैं कि हम अगर सिस्टम बनाते तो उसके अंदर डेरिवेटिव्स को कभी भी अलाउ ही नहीं करते। तो जरा ध्यान से सोचिए फ्रेंड्स कि अगर आप ऑप्शन या फिर फ्यूचर्स के अंदर काम कर रहे हैं तो किस हद तक आप सही हैं। उम्मीद है कि जो ये हमारा सेशन है फ्रेंड्स, ये आपको पसंद आएगा। अगर पसंद आ रहा है और इस सेशन से आपको कुछ भी सीखने के लिए मिल रहा है, CHARLIE MUNGER ने एक निवेशक के तौर पर अगर आपकी कोई भी मदद की है तो कमेंट बॉक्स में जाकर हमें जरूर बताइए। साथ ही हमें बताइए कुछ और मार्केट गुरुओं के नाम जिनके बारे में आप जानना चाहते हैं या फिर उनके द्वारा दी हुई निवेश की कुछ सलाहें जो आप हमारे साथ शेयर करना चाहते हो। कमेंट बॉक्स में जाकर हमें जरूर बताइए कि इस सेशन से साथ ही साथ दूसरे और भी जो हमारे सेशन इससे पहले हुए हैं आपको क्या सीखने के लिए मिला है। मुलाकात होगी आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए thank you very much. Friends, उम्मीद है कि सेशन आपको पसंद आया होगा। अब आप हमारी मदद भी कर सकते हैं स्क्रीन पर आ रहे इस PayTM number पर, साथ ही आप चाहें तो गूगल पे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक अपना और अपने पोर्टफोलियो का ध्यान रखिए। Share Academy एक ईमानदार कोशिश है नॉलेज शेयरिंग की। मार्केट में चल रहे लाखों रुपए के सेमिनार में दिया जाने वाला नॉलेज हम यहां पर आपके साथ फ्री में शेयर करते हैं। सो जुड़े रहिए Share Academy के साथ और हमेशा याद रखिए friends that money never sleeps. Thank you very much.